प्रधानमंत्री के का के संसदीय क्षेत्र में महिलाओं के ऊपर दुष्कर्म होता, कुमाऊं रेजिमेंट के हमको गर्व होता था, गढ़वाल है, उस सैन्य परंपरा को मोदी सरकार ने ध्वस्त कर दिया। इस देश में बेरोजगारी इस समय चरम पर है। यहाँ बच्ची के साथ दुष्कर्म होता है, आठ आठ घंटे तक FIR.
एक सवाल ये भी है सर, आपका जो क्षेत्र है लोकसभा क्षेत्र पूरा पहाड़ी क्षेत्र है, क्योंकि और वहाँ सबसे बड़ा मुद्दा जो है पलायन का है और जो लैंड जिहाद, लव जिहाद, इस तरह के जो मुद्दे ये बार बार वहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। जो बाहरी लोग वहाँ पर आ रहे हैं, किस तरह से परेशानी लोगों को हो रही है, जो वहाँ के जो लोकल रहने वाले हैं, इन मुद्दों को किस तरह से आप उठाएंगे? और
है कि राज्य की कृषि जमीन को बचाया जाना चाहिए, लेकिन ये लव जिहाद और लैंड जिहाद के नाम पर लोगों को जो बांटने की साजिश है।
एक आखिरी सवाल, आप अपनी जीत को लेकर कितने आश्वस्त हैं? बीच में लेकर
मैं मैं आश्वस्त हूँ, मैं इस क्षेत्र में।
आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस ने अपने तीन उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है, जिसमें से अल्मोड़ा सीट के प्रत्याशी Pradeep Tamta जी हमारे साथ हैं। उनसे जानते हैं कि किस तरह से ये चुनाव होने वाला है, कितने वो आश्वस्त हैं और किन-किन मुद्दों को लेकर वो जनता के बीच में जाने वाले हैं। प्रदीप जी, बहुत-बहुत शुभकामनाएं, बधाइयाँ आपको पहले तो, क्योंकि कांग्रेस ने आपको अल्मोड़ा सीट से फिर से प्रत्याशी बनाया, चौथी बार आप पर विश्वास जताया है। किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच जाने वाले हैं?
देखिए, मैं पहले तो अपने कांग्रेस हाईकमांड का, कांग्रेस नेतृत्व का आभारी हूँ कि उन्होंने मेरे पर विश्वास जताया और मैं पूरा भरोसा उनको दिलाता हूँ, पार्टी को, प्रदेश के जहाँ जो भरोसा मेरे ऊपर दिया गया है, जताया गया है, मैं उस पर खरा उतरूँगा। दो मुद्दे हैं जो इस सवाल पर है। एक तो हमारे नेता राहुल गांधी जी ने कह भी दिया है, कांग्रेस पार्टी ने पांच न्याय के मुद्दे हैं। हम युवा न्याय के, इस देश में बेरोजगारी इस समय चरम पर है, लोग सड़कों पर हैं, तो ये बेरोजगारी का सवाल, महंगाई का सवाल सबसे बड़ा सवाल है। किसान पिछले पाँच सालों में जिनकी आय को सरकार कहती थी कि हम दूना कर देंगे, आज किसान आंदोलित है, सड़कों पर है, अपनी शहादत दे रहा है, अपने आ, मारा जा रहा है। किसान न्याय की थे। महिलाएं हैं, चाहे हमारे इस क्षेत्र में अल्मोड़ा संसदीय क्षेत्र में प्रधान मुख्यमंत्री का विधानसभा क्षेत्र हो और प्रधानमंत्री का संसदीय क्षेत्र हो, वहाँ सारी महिलाएं उत्पीड़न है। यहाँ बच्ची के साथ दुष्कर्म होता है, आठ आठ घंटे तक FIR दर्ज नहीं होती है। प्रधानमंत्री के का, के संसदीय क्षेत्र में महिलाओं के ऊपर दुष्कर्म होता, तीन तीन महीने तक गिरफ्तारी नहीं होती और दोनों जगह भाजपा के सक्रिय लोग शामिल शामिल रहते हैं। श्रमिक न्याय है, पिछले आठ दस सालों में तमाम इस देश के श्रमिक कानूनों को इस देश के कॉरपोरेट लोगों के हित हित में कमज़ोर किया है, वो वो, वो सवाल है। और सवाल है इस देश की ये जो बड़ी भागीदारी है, इस देश की जनसंख्या विभिन्न वर्ग है, वो शासन में, प्रशासन में, हर जगह अपने हिस्सेदारी चलाते हैं। ये पांच सवाल जो राष्ट्रीय सभा कांग्रेस है, ये तो हमारे महत्वपूर्ण भी होंगे।
लेकिन अल्मोड़ा संसदीय क्षेत्र में उत्तराखंड में जो सबसे हमारा सवाल है, हमारी एक, एक परंपरा थी, सैन्य परंपरा, जिसको फ़र्क था, अनुभव था, हमको गौरव भी होता है कुमाऊं रेजिमेंट के, हमको गौरव होता था गढ़वाल है, उस सैन्य परंपरा को मोदी सरकार ने ध्वस्त कर दिया है। हम इसको फिर पुनर्जीवित करेंगे। ये सवाल सबसे बड़ा सवाल, ये सवाल है कि ये कुमाऊं का क्षेत्र मेरा संसदीय क्षेत्र है। आजकल मुख्यमंत्री मानस खंड की बहुत बड़ा यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो चुका है, रोडें तबाह तबाह हो चु, चुके चुकी है। सड़कें चाहे आप हल्द्वानी से कुमाऊं की ओर जाएं, अल्मोड़ा मुनस्यारी की ओर जाएं, रामनगर से चौखुटिया कर्णप्रयाग की ओर देखें, या हल्द्वानी आपके टनकपुर से आगे के मार्गों को देखें, राज्य तंत्र का ध्यान नहीं है। मैं एक 800 किलोमीटर की रोड को टनकपुर से जौलजीबी स्वीकृत कर गया था, 10 सालों में एक इंच नहीं बढ़ी है। रेल के तीनों नेटवर्क रामनगर से चौखुटिया, टनकपुर से बागेश्वर, टनकपुर जौलजीबी, वो ठप पड़े हुए हैं। नैनी सैन हवाई अड्डा हमने लंबे समय से था, हम भी प्रधानमंत्री की उस चप्पल वाली हवाई यात्रा के हिस्से बनेंगे 10 सालों में, वो भी आगे ही नहीं बढ़ा, जबकि हवाई अड्डा बन के तैयार है। अगर ये इंफ्रास्ट्रक्चर आप नहीं बढ़ाएंगे तो लोगों की आर्थिक प्रगति के मार्ग आप कैसे बनाएंगे? लोगों को, आ, किसानों को, काश्तकारों को कैसे देश की मंडियों में जाने का मौका मिलेगा? ये सवाल है जो मेरे इस चुनाव में राज्य के भी, मेरे संसदीय क्षेत्र के सबसे महत्वपूर्ण मुद्दे हैं। इन पर मैं आ, लोगों के बीच में जाऊंगा।
एक सवाल अभी जो सबसे बड़ा ये आ रहा है कि कांग्रेस ने जो पांच सीटों पर एक तो बहुत देर से प्रत्याशी घोषित किए हैं, सिर्फ तीन सीटों पर कर पाए हैं और अभी कुछ लोगों की नाराज़गी भी कांग्रेस में दिखाई दे रही है। लोग ये कह रहे हैं कि प्रत्याशी नहीं मिल रहे हैं, कई जगह प्रत्याशी चुनाव लड़ने को तैयार नहीं है बड़े नेता, तो इस पर क्या कहना चाहेंगे आप?
नहीं नहीं, कांग्रेस पार्टी एकजुट है। देखिए, जो हमसे सवाल उठे कि आपने अपने सारे प्रत्याशियों की घोषणा की, वो पूछें भारतीय जनता पार्टी से, सारी सब कुछ, सारे पैसे तुरंत सब कुछ उनके पास है। उन्होंने भी पहली लिस्ट जारी की है, दूसरी लिस्ट जारी होना अभी भी बाकी है। और कांग्रेस ने भी एक प्रक्रिया होती है, सारे लोगों को विश्वास में लेना होता है। एक लिस्ट जारी हो चुकी, तीन की जारी, और कल परसों तक हमारे शेष बचे हुए लिस्ट भी जारी हुए। कांग्रेस में चुनाव के संदर्भ में कोई विरोधाभास नहीं है। हम सब सोनिया गांधी जी के उस सवाल पर, उस आह्वान पर खड़े हैं। इस समय कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की परीक्षा घड़ी है कि कष्ट की घड़ी में वो कांग्रेस को अपनी पूरी ताकत के साथ क्या दे सकते हैं, ये चुनौती हमारे सामने है।
एक सवाल ये भी है सर, आपका जो क्षेत्र है लोकसभा क्षेत्र पूरा पहाड़ी क्षेत्र है, क्योंकि और वहाँ सबसे बड़ा मुद्दा जो है पलायन का है और जो लैंड जिहाद, लव जिहाद, इस तरह के जो मुद्दे ये बार बार वहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। जो बाहरी लोग वहाँ पर आ रहे हैं, किस तरह से परेशानी लोगों को हो रही है, जो वहाँ के जो लोकल रहने वाले हैं, इन मुद्दों को किस तरह से आप उठाएंगे और क्या मानते हैं कि ये मुद्दे पहाड़ों के लिए कितने खतरनाक साबित होंगे?
देखिए, राज्य के जो मुद्दे हैं, देखो सबसे बड़ी चीज़ है कि भारतीय जनता पार्टी लोगों की जो वास्तविक मांग है, लोग एक भू कानून किस लिए चाहते हैं कि मेरी जो खेती की ज़मीन है उत्तराखंड में और विशेषकर पर्वतीय क्षेत्र में खेती की बहुत कम ज़मीन है, उसको सुरक्षा की दृष्टि से चाहते हैं। और हमारी मांग भी है कि हिमाचल की तर्ज में हम ये ऐसा भू कानून सरकार को लाना चाहिए। और ये कांग्रेस पार्टी थी, मैं विधायक था, स्वर्गीय हमारे पूर्व मुख्यमंत्री स्वतंत्रता सेनानी तिवारी जी ने एक भू एक कानून बनाया था कि जिसके तहत बाहरी लोग, राज्य से बाहर के लोग इस राज्य में सिर्फ आवासीय रूप में एक जगह ले सकते थे, तमाम एग्रीकल्चर लैंड पर प्रतिबंध था। और इस कानून को नष्ट किया है तो भारतीय जनता पार्टी ने किया। और आज इससे मुद्दा को ध्यान डाइवर्ट करने के लिए पलायन आयोग बनाया। आप बताएं, पलायन आयोग बना करके राज्य ने खुद ही अपना पलायन कर दिया। जो पहाड़ी राज्य था जिसकी राजधानी वहाँ होनी चाहिए थी पर्वतीय क्षेत्र में, गैर शहर में, मुख्यमंत्री पलायन करके देहरादून को छोड़ने को तैयार नहीं हो। और हमसे कहते हैं, सवाल है ये बाहरी और अंदर का झगड़ा मैं नहीं मानता हूँ, वो आप इसको कम्युनल दर्जा देना चाहते हैं। इस राज्य के लोग इस देश और दुनिया के विभिन्न कोनों में अपने रोज़गार के लिए जब आप सफल नहीं हुए तो दूर दूर जाते हैं। उनके लिए एक सुरक्षित वातावरण बनाने की ज़रूरत थी और यहाँ की खेती की ज़मीन के लिए एक अच्छे कानून की, जिसको तिवारी जी ने बनाया था, उसको सशक्त करने की ज़रूरत थी, आपने उसको कमज़ोर किया। हम लोगों को इस भाव के साथ खड़े हैं कि राज्य की कृषि ज़मीन को बचाया जाना चाहिए, लेकिन ये लव जिहाद और लैंड जिहाद के नाम पर लोगों को जो बांटने की साजिश है, भगवान का मंदिर, भगवान की ज़मीन पूरी दुनिया है, मैं उसके खिलाफ हूँ। ये उत्तराखंड के लोगों को विभाजन की ओर है, इसके मैं पूरी तरह प्रति खिलाफ खड़ा हूँ। ज़मीन को बचाने की, भू कानून के बचाने हम पक्ष में हैं।
एक आखिरी सवाल, आप अपनी जीत को लेकर कितने आश्वस्त हैं और क्या ऐसा मुद्दा होगा कि आप जनता के बीच में लेकर?
मैं मैं आश्वस्त हूँ। मैं इस क्षेत्र में मेरे सैनिक मुझे विजयी बनाने वाले तो इसी उत्तराखंड के वो लोग होंगे जिनके साथ मैं लड़ा हूँ। शराब के खिलाफ, ये तमाम माफियाओं के खिलाफ मैंने जंग लड़ी है, जंगल बचाने के लंग लड़, जंग लड़ी है, उत्तराखंड के लोगों को तमाम सुविधाएं मिले उसकी जंग मैंने लड़ी है, रोज़गार के सवाल पर हम हमने लड़ी है, हमारी जो सेना की सैन्य परंपरा था उसके साथ हमें हम ऐसा हम खड़े रहे। आज सब पर जो उत्तराखंड के रोज़गार के सवाल थे, आर्थिकी के सवाल थे, जो सांस्कृतिक मूल्य थे, उस पर सरकार ने हमले किए हैं और जो पीड़ित लोग हैं वही कांग्रेस के, वही Pradeep Tamta के विजयी बनाने के खेयनहार बने।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। ये थे प्रदीप जी जो अल्मोड़ा सीट से कांग्रेस के प्रत्याशी हैं और जीत के प्रति पूरी तरह से आश्वस्त हैं। कई सारे मुद्दे उन्होंने बताया कि केंद्र सरकार किन किन मुद्दों पर पूरी तरह से विफल है और उसको कैसे कांग्रेस पार्टी इस लोकसभा चुनाव में भुनाकर जीत का परचम लहराएगी। हल्द्वानी से तारा जोशी, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।